Hello everyone, मैं हूँ आपकी दीबशिका और आप देख रहे हैं दीबशिका लाइफ स्टाल डेकोरेशन की जनमास्ट में सीरीज आज हम एक नाचता हुआ मोर बनाने वाले हैं, तो सबसे पहले आपको चाहिए होगा एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा पतला कार्डबोर्ड लेना है जो चौकलेट की बॉक्सेज होते हैं या ओट्स की जो पतले बॉक्सेज होते हैं उसके उपर आपको इस तरह से छोटा सा मोर का डिजाइन बनाना है, बहुत आसान ड्रॉइंग है एजली आपकी बन जाएगे और उसको कट करके रखना है तो इसको चिपकाने के बाद आपको कुछ ग्लिटर की शीट का यूज करना होगा जिससे कि हम जो आगे बाला जो मोर का हिस्सा होगा उसको हैवी दिखा सकेंगे और सुन्दर और मोटा दिखा सकें अब इसको चिपकाने के बाद मैंने blue color की glitter की sheet ली हुई है अब जो cardboard का मूर बनाया हुआ था वही उसको रखना है glitter की sheet के उपर और आपको निशान लगा लेना है और उसके बाद उसको cut करना है opposite direction में भी रखना है जिससे की दोनों side के जो part है glitter की sheet के आपको cutting के बाद मिल जाएंगे अब इन दोनों cutting को हम चिपकाएंगे इस cardboard की मूर के उपर जिससे की cardboard भी चिप जाएगा और बाहर जो है मूर का जो नीला रंग है वो भी हमें सुनहरा चमकता हुआ मिल जाएगा क्योंकि glitter की sheet जो होती है वो shining होती है normal sheet जब use करते हैं तो उसमें look अलग आता है और glitter की sheet से थोड़ा सा अच्छा और लगता है देखने में कोई भी सजावट की चीज़ अगर आप glitter की sheet से बनाते है तो उसमें जो है अलग ही एक सुन्दरता दिखती है तो ये देखी दोनों side मैंने अच्छे से चिपका दिया है अब इसको चिपकाने के बाद देखे इसके उपर और नीचे चारों तरफ एक थोड़ा सा heavy पन और मो कट कर लिया है तो दोनों side हमें जो है आपको चिपकाना है इसलिए एकी बार cutting करके आप दोनों आपको बनाएंगे तो size भी perfect होगा same होगा अब इस side भी चिपका दिये same इसी तरह से आपको दूसरे side भी आपको चिपकाना है और आपको चिपकाने के बाद मैंने लिया हुआ है black color का marker जिससे हम अंदर का जो आख का हिस्सा होता है वो draw करेंगे और जो बहरी एक outline होती है उसको भी इसी marker से बनाएंगे अगर marker नहीं होता है तो आप black sketch का use कर सकते हैं नहीं तो आप water color को use कर सकते हैं सीक से बना सकते हैं तो यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है एक आपकी request थी कि दुबारा से एक more की video दिखाई जाए तो आपकी request पे यह video बनाई जा रहे हैं hopefully आपको यह अच्छे लगेगी अब यह glitter की sheet से इस तरह का wing मैंने करके रखा हुआ है सेम उसी की नाप का एक दूसरा भी मैंने design बना के और उसको काट लिया है तो यह देखिए खुले हुए punk बनाने है क्योंकि जब more नाच रहा होता है तो उसके punk हवा में फड़ फड़ा रहे होते हैं और खुले हुए होते हैं तो यह इस तरह से आपको cutting करके और दोनों side चिपका दीनी है तो सबसे पहले मैंने silver color की glitter की sheet है उसके punk बनाई हुए है और उसको cut करके दो देखने में लगेगा कि यह इसका मूँ का हिस्सा है अब फिर से golden color की glitter की sheet ली है जिसको fold करने की बाद मैंने कुछ एक कमल की पत्ती की तरह design बनाई हुई है अब इसको cut करेंगे तो जो glitter sheet आपको दिख रही है silver color की उसी के ऊपर ही इसको हम चिपकाएंगे तो यह हमारे जो मौर के colorful punk होते हैं वो बनके तयार हो जाएंगे अभी देखिए इसके उपर दोनों side ship काना हैं आपको क्योंकि यह एक नाचता हुआ मौर दिखा रहे हैं one sided नहीं होगा अब छोटी सी कटोरी की नापकी मैंने circle बनाके और उसको इस तरह से cut कर लिया है और green color से पूरा मैंने उसको paint किया है अब green color की ही मैंने glitter की sheet ली है और उसमें एक बड़ी सी पती बनाई हुई है अब इस पती को इसमें बनाने के बाद मैंने cut किया हुआ है तो इस तरह से कई सारी पतियां आपको cut करके रखनी है और इसमें दोनों side आपको इतने छोटे छोटे से cuts लगाने है प इसे की जो पंक है वो आपको खुले हुए दिखेंगे अभी ये cutting तो complete हो गई है लेकिन अब आप देखे ये एक भी आपको खुले नहीं दिख रहे हैं पर हमें इनकी खुले हुए पंक चाहिए है तो अब आप जब इसमें तिर्चा cut लगाएंगे इस तरह से तो ये एक ए ग्लिटर की sheet रख सकते हैं और blue color और sky blue को combination मिलाके एक जो more punk होता है वो पूरा आपको तयार करना है आपके पास glitter sheet नहीं है तो आप normal paper से भी बना सकते हैं बस paper आपका colorful होना चाहिए yellow, sky blue, blue and green उससे आपका ये बनके तयार हो जाएगा अब इसमें पूरा circle आपको cover कर रहे है इनी more punk को रख के अगर आप sheet वाली यूज नहीं करना चाहते हैं असली के more punk आपके पास है तो आप उसको भी इस cardboard के उपर चिपका सकते हैं लेकिन हम एक पूरा craft बना के आपको दिखा रहे हैं more का तो आप इस तरीके से पूरा बना सकते हैं अब आगे वाला जो हिस्सा हमन के लिए मैंने गोटा लगा दिया हैं अब इसके जो more के ऊपर भी चोटा सा मुकोट बना होता है कलंगी बोलते हैं इसको तो red color की glitter की sheet से मैंने ये तीनों बनाई हुई हैं और उसकी ऊपर उसका जो माथा होता है उसके ऊपर चिपका दी हैं अब इसके पैर बनाने के लिए मैंने bamboo stick का use किया हुआ है दो bamboo stick रखी हुई है और उसके पंजे बनाने के लिए जो earbuds होते हैं कान साफ करने वाली plastic की जो होती है उसका use किया हुआ है तो 3-3 मैंने देखिए इसके पैरों में चिपका दिया है और bamboo stick को और earbuds को brown color कर दिया है तो ये more भी हमारा खड़ा हो गया ह और पूरा punk फैलाए हुए है पीछे नाचते हुए तो इस जनमास्ट मी जरूर बनाएए ये नाचता हुआ मोर अपनी जनमास्ट मी जहाकी को सजाने के लिए जो की देखने में बहुत सुन्दर लगेगा और इस मोर को आप रखिए अपने राधा क्रेशन के पास अपने का को भी बहुत ज्यादा प्रिये है और ये देखने में सचमुझ बहुत ही आपका सुन्दर लगेगा आपकी जहां की और भी ज्यादा सुन्दर दिखने लगेगी आगे आने वाली वीडियो भी आपको बहुत ही इंट्रेस्टिंग लगेंगी जो कि सभी आपी की डिमांड बनाई जा रही है अब अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो जल्दी से लाइक कर दीजे साथ में जो सब्सक्राइब वाला आपको ऑप्शन दिख रहा है उसको दबा दीजे और नौटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजे और आल पे क्लिक करना मत भूलेगा जिससे कि जो भी नई वीडियो चैनल पे अप्लोड की जाएगी किसी भी टाइम अगर अप्लोड होती है तो आपके पास नौटिफिकेशन आजाएगा आप हाथों हाथ उसको देख पाएंगे तो कोई भी वीडियो आपकी मिस नहीं होगी और आप जनवास्टमी जाकी को बहुत ह आसान तरीके से बना के तयार कर सकते हैं चैनल पे बहुत सारी वीडियो आपको पहले से मिल जाएंगी कि गोकुल गाओं को किस तरह बनाना है दोनों पार्ट आपको मिलेंगे किस तरह से आप बना सकते हैं साथ में गोबर धनकी जहांकी पूतना बद देव की वासुदेव कारागार के सैनिक कैसे बनाने हैं आपको और इस तरह की बहुत से आपको चीजे देखने को मिलेंगी नौका विहार किस तरह से कराना है तो यह हमारा जो मोर है नाश्ता हुआ बनके तयार हो चुका है आपको अच्छा लगा होगा थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो प् सब्सक्राइब माइ चानल